Hey what's up people, it's me Vishwajeet Jaykar, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने गाने को अलग-अलग म्यूज़िक प्लेटफॉर्म पर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो। पूरा आज प्रोसेस, पूरा फुल TUTORIAL मैं लाया हूँ। अब एक एक हर एक सर्विस का जो कि जेन्युइन है, जो कि फ्री है, मैं उसका TUTORIAL लाऊंगा। आपको जो पसंद आएगा उसके थ्रू आप अपने म्यूज़िक को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो आज जिस हम डिस्ट्रीब्यूशन सर्विस के बारे में बात करने वाले हैं वो है Novecore. तो जब आप गूगल पे सर्च करोगे Novecore तो जो आपको सबसे पहली वेबसाइट दिखेगी, आपको उस पर क्लिक करना है। तो ये है Novecore, ये आपकी म्यूज़िक को अलग-अलग म्यूज़िक प्लेटफॉर्म पर डिस्ट्रीब्यूट करता है, वो बिल्कुल फ्री में, एक भी पैसा आपसे नहीं लेगा। आप चाहो तो इसका प्रीमियम वर्जन ले सकते हो ताकि आप अपने म्यूज़िक को जल्दी से जल्दी रिलीज़ कर सको, लेकिन आप चाहो तो फ्री में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो आज पूरे प्रोसेस की बात करें, मैं अकाउंट सेटअप के बारे में सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक करना है, फिर उसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो आपको अपना अकाउंट बना लेना है। अगर आप अपने अपना अकाउंट बना लिया है इस पर तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। मैंने अकाउंट बना लिया है तो मैं आपको लॉगिन, ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपको सारी डिटेल्स फिल करनी होंगी। एक ईमेल पे आपका कंफर्मेशन जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे, ईमेल कंफर्म होगा और सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो चलिए हम लॉगिन करते हैं। यहाँ आप अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप इससे पूछ सकते हो इनसे। चलिए हम लॉगिन करते हैं। तो जब आप लॉगिन कर लोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है, यहाँ पर आपके सारे म्यूजिक जो डिस्ट्रीब्यूट आप करेंगे वो सारी चीज़ें दिखेंगी। बिलिंग में जब आप इसका जो है कि सब्सक्रिप्शन लोगे तो वो सारी चीज़ें जो, अ, पूरा सेटअप है वो आपको यहाँ दिखाई देगा। वो सारी चीज़ें सब्सक्रिप्शन कुछ जितनी भी डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ शो होंगी। फिर पे आउट्स पे क्लिक करोगे तो जो आप म्यूज़िक रिलीज़ करते हो उसके थ्रू जो आपका, जो आपका पैसा बनता है वो यहाँ पर शो होगा, ठीक है। सपोर्ट में अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप उनसे सपोर्ट मतलब उनसे हेल्प ले सकते हो, यहाँ सारी जानकारी दी हुई है। फिर तीसरी चीज़ वेरिफिकेशन, तो ये आपसे वेरिफिकेशन मानता है, आप अपने ईमेल से वेरिफिकेशन करोगे, फिर कॉल नंबर, तो ये सारी चीज़ें आप वेरीफाइड कर लेना अपने से। फिर ये है वेवो चैनल, ये भी वेवो चैनल प्रोवाइड करता है, लेकिन इसके लिए आपको पाँच डॉलर पे करने होंगे। तो चलिए आप डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आपको क्रिएट रिलीज़ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले हम सारी इन्फॉर्मेशन को फिल कर लेते हैं। पहले मैं आपको फिल करके फिर बताऊंगा। तो यहाँ पर मैंने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को फिल कर लिया है। यहाँ पर आपको देखिए जो ये लिखा हुआ है एल्बम टाइटल, तो यहाँ आपको अपने एल्बम का टाइटल देना है। जैसे मेरे एल्बम का टाइटल है ब्यूटी क्वीन, तो ये दे देना है। फिर ये बताना है कि आपका जो रिलीज़ का वर्जन है वो क्या है, लाइव है, रीमिक्स है या फिर एन है, तो ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी होंगी। फिर उसके बाद अपने आर्टिस्ट का नेम, जैसे मैंने आर्टिस्ट का नेम दिया है अजीम ऑफिशियल, ठीक है। उसके बाद ये जो आप ऑप्शन देख पा रहे हो तो ये आपसे पूछ रहा है कि क्या आपका ऑलरेडी एक Spotify अकाउंट है या, आ, Spotify आर्टिस्ट पेज है। तो अगर है तो यहाँ पर आप उसका यूआरएल दे सकते हो, अगर नहीं है तो आप सीधे यहाँ पर क्लिक कर देना न्यू Spotify पेज, ठीक है। फिर उसके बाद ये आपसे पूछेगा रिलीज़ डेट, तो मैं रिलीज़ डेट यही रहने देता हूँ, बारह छः दो हज़ार इक्कीस। फिर उसके बाद ये आपसे मीटा डाटा का लैंग्वेज पूछेगा। ये मेरा इंग्लिश है तो मैंने इंग्लिश सेलेक्ट कर लिया है। आपका जो भी लैंग्वेज, लैंग्वेज होगा आप उसे सेलेक्ट कर लेना। जेनरे मेरा साउंड ट्रैक है, मैंने, अ, जे-, सा-, जेनरे को साउंड ट्रैक रखा है। ये लेवल है, आप चाहो तो लेवल को रीड कर सकते हो, आप चाहो तो उसको वैसे ही छोड़ सकते हो। ये जो ऑप्शन है does this release content samples और पब्लिक डोमेन कंटेंट, तो ये आपसे पूछता है कि जो ये रिलीज़ है क्या वो किसी से इंस्पायर्ड है या फिर कि-, कहीं से उठाया गया, किसी से लिया गया, ऐसा कुछ तो आपसे पूछा है। तो नहीं, ये बिल्कुल पूरा का पूरा मेरा है, मैंने इसे खुद क्रिएट किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं इसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ। फिर ये आपसे पूछेगा कि एक कवर इमेज ड्रॉप करना है, तो चलिए कवर इमेज को ड्रॉप कर लेते हैं। तो जब आप यहाँ पर अपना कवर इमेज अपलोड करने जाओगे तो यहाँ आपको एक एरर शो होगा। वो पहले मैं एरर शो करके दिखा देता हूँ, ये हो सकता है आपके साथ भी ऐसा हो रहा हो। जब अपने कवर इमेज को अपलोड करने जाओगे तो ये होगा ही नहीं, आप कितना भी कोशिश करो नहीं होगा। तो देखिए जो आपके कवर इमेज का साइज़ होना चाहिए वो स्क्वायर में होना चाहिए, वो वर्गाकार होना चाहिए, तो ही आपका इमेज अपलोड हो पाएगा, वो जो आपका कवर है वो अपलोड हो पाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो ये है, चलिए पहले अपलोड कर लेते हैं। यहाँ मैंने अपलोड कर लिया है, देखिए यहाँ अपलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो ये जो आपका कवर है उसका जो मीटा डाटा जो लैंग्वेज होना चाहिए वो यहाँ जो आपने सेलेक्ट किया वो सेम होना चाहिए। जैसे देखिए मेरा beauty queen, music by Azeem official, तो ये चीज़ें इंग्लिश से मैच करती हैं तो वो चीज़ें मैच होनी चाहिए, वरना ये भी रीज़न हो सकता है कि आपका रिजेक्ट कर दे। चलिए दूसरी चीज़ ये है कि जब ये सारी चीज़ें आप फिल कर लोगे, देखिए यहाँ पर एल्बम टाइटल, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। जैसे आप फिल कर लोगे आपको करना होगा क्लिक, क्लिक कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको ट्रैक को ऐड करना पड़ेगा। चलिए ट्रैक को ऐड कर लेते हैं। फिर ये फिर, अ, टाइटल पूछेगा आपसे, तो, तो ये फिर से आपसे टाइटल पूछेगा, तो टाइटल को लिख लीजिएगा, टाइटल और ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आप सारी चीज़ें फिल कर लीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको अपने सारे इन्फॉर्मेशन फील कर लेना, लाइक, आपके ट्रैक का टाइटल क्या है, कंट्री क्या है, यहाँ पर तो ये ऐसे ही रहेगा। अगर आपने इंस्ट्रूमेंटल बनाया हुआ है, लाइक उसमें कोई लिरिक्स नहीं है, तो आप यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटल को, अ, क्लिक कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर ड्रॉप करना होगा जो आपका फाइल है। चलिए ड्रॉप कर लेते हैं। तो ये अपलोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो इसे अपलोड होने देते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो हमारा ट्रैक है वो रिलीज़, मतलब सॉरी, ये जो ट्रैक है वो हमने ड्रॉप कर लिया है और यहाँ पर हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे ये आपसे पूछेगा स्टोर्स, तो जो भी जिस स्टोर पर आप अपने गाने को रिलीज़ करना चाहते हो आपको वो सेलेक्ट करना होगा। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो SoundCloud, Anghami, Akaso, iHeartRadio, Amazon, A W A, Boomplay, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं। तो यहाँ पर आपका म्यूज़िक रिलीज़ किया जाएगा। तो देखिए ये जो है, अगर आप चाहते हो कि आ, आपको कंटेंट आईडी दी जाए तो उसके लिए आपको वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। तो वो प्रोसेस मैं इसको रिलीज़ करने के बाद बताता हूँ। मैं यहाँ पर क्रिएट रिलीज़ पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो रिलीज़ क्रिएटेड सक्सेसफुली। यहाँ पर मेरा जो रिलीज़ है वो क्रिएट हो चुका है। अब ये रिव्यू में जाएगा। रिव्यू में होने के बाद अगर ये अप्रूव होता है तो एक ईमेल के थ्रू ये बता देंगे कि हाँ भाई हमारा जो रिलीज़ है वो अप्रूव हो चुका है। तो आप देखिए मैं कंटेंट आईडी की बात कर रहा था, कंटेंट आईडी यहाँ कैसे मिलती है, देखिए यहाँ पर जब आप ये वेरीफाई कर लोगे तो आपको कंटेंट आईडी भी फ्री में मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद यही होती है। ये पूरा ट्यूटोरियल मैं सिर्फ आपके लिए ये लाया था कि आप ये सारी चीज़ें इजीली समझ पाओ कि हाँ रिलीज़ कैसे करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। दूसरी चीज़ ये कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ये इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि अगर आप चाहो तो हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हो। वो एक आर्टिस्ट की कम्युनिटी है, वहाँ आप किसी भी क्वेश्चन को बहुत ईजिली पूछ सकते हो, वहाँ लोग होंगे आपके रिप्लाई के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। धन्यवाद।